टाटा मोटर्स के लिए आ गई है एक बड़ी गुड न्यूस और इस खबर के असर से गुरुवार को कमपनी के शेरों में दिखाई दी है बढ़ी आतेजी और बीते एक डेड़ साल में इन्वेस्टर्स ने इस शेर में खूब माल कमाया है लेकिन अब जो खबर आई है उसके के हिसाब से टाटा मोटर्स का शेर आने वाले टाइम में और तगड़ा रिटर्न देगा और यह शेर 925 रुपई पर पहुंच आएगा तो चलिए बताते हैं कि टाटा मोटर्स के लिए क्या बड़ी खबर आई है लेकिन खबर से पहले जान लीजिए कि टाटा मोटर्स के शेर का हाल क्या है नमस्कार मैं हूँ ईशामाल भी और आप देख रहे हैं विस तक गुरुवार को टाटा मोटर्स का शेर 2% से जादा उचल कर 801.80 रुपई के हाई पर पहुंच गए हालाकि इससे पहले दो दिन तक कंपनी के शेरों में गिरावट का सिलसला दिखाई दि गुरुवार की तेजी के साथ 5 दिनों की बात करे तो टाटा मोटर्स में इन्वेस्टर्स को 4% से जादा का रुटर्न मिल गया है जबकि बीते एक महिने में ही ये शेर करीब 13% का बढ़िया रुटर्न दे चुका है टाटा मोटर्स के शेरों के लिए बीता एक साल शांदार रहा है पिछले एक साल में जिसने भी टाटा मोटर्स में पैसे लगाए होंगे उनका पैसा आज डबल हो चुका होगा क्योंकि शेर ने एक साल में 106% से जादा का रुटर्न दिया है नए मॉडल्स लॉसस का लगा से पैदा हो गई है क्योंकि टाटा मोटर्स को लेकर आ गई है एक ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस की बड़ी रिपोर्ट ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस जेपी मॉर्गन ने टाटा मोटर्स के लिए अपने रेटिंग को अपग्रेट कर दिया है जेपी मॉर्गन ने इस शेर को ओ 925 रुपए का रिवाइस टागेट प्राइस इसके दिये गए पिछले टागेट से 36 प्रतिशत ज्यादा है साथ ही ये प्राइस बुधवार को टाटा मोटर्स के 781 रुपए के बंद भाव से भी 18% उपर है जेपी मौर्गन के टाटा मोटर्स की रेटिंग अपग्रेट करने से ही गुरुवार को इसके शेरों में बढ़िया तेजी दिखाई दी है जेपी मौर्गन के एनलिस्ट ने कहा है कि टाटा मोटर्स को अपग्रेट करने के पीछे बड़ी बजा कंपनी की ब्रिटिश सबसिडिरी जैगवार लैंड रोवर के उमीद से बहतर मार्जन और फ् पांच लाग 53,000 गाडिया बेचने में सफल रही है और इस लिहास से तीसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई है भारतिय बाजार में कंपनी का मार्केट शेर 2023 में 12.3 प्रतिशत रहा है पैसेंजर वेहिकल सेग्मेंट की बात करें तो कंपनी का मार्केट शेर 2022 के 11.27 प्रतिश पर पहुँच गया है इतना ही नहीं तेजी से उभरते इलेक्ट्रिक वेहिकल सेग्मेंट में कंपनी पहले पाइदान पर काबिस है दिसंबर में टाटा मोटर्स की एवी सेल सालाना आथार पर 5 प्रतिशत बढ़ी है दिसंबर 2023 में कंपनी ने कुल 47,855 कारे बेची है ये आकड़ा दिसंबर 2022 में 44,356 यूनिट था पैसेंजर वेहिकल्स की सेल भी 8 प्रतिशत बढ़कर 43,675 यूनिट पर पहुँच गई है शेरों के परफॉर्मेंस के लिहास से देखें तो टाटा मोटर्स निफ्टी 50 का ऐसा एक लौता शेर है जिसकी कीमते 2023 में डबल हो गई ह और साल के अंथ में ये अपने आल टाइम हाई के करीब पहुच गया ज्यादतर ब्रोकरिज हाउसेस की टॉपिक्स की लिस्ट में ये शुमार है और इसकी एक बड़ी वज़ा JLR को लेकर बना हुआ मजबूत आउटलूक है इसके अलावा इलेक्ट्रिक वेहिकल्स में भी क 225 रुपई करने से इन्वेस्टर्स में खुशी पैदा होना तै है अब देखना ये होगा कि टाटा मोटर्स क्या वाकई इन्वेस्टर्स की उमीदों पर खरा उतरता है 2023 में जैसे कंपनी ने रिटर्न्स दिये क्या 2024 में भी ऐसे ही रिटर्न्स दे पाएगा या नहीं आप आपको ये खबर कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और बिजनेस जगत की ऐसी और भी खबरे देखने के लिए बने रहे है बिस्तक के साथ मात्र 119 रुपे महिने से होती है इससे जुड़ना भी बेहदासान है बिस्तक के यूट्यूब चैनल पर जाए ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें बस बन गए आप हमारे प्रिमियम मेंबर प्लान सिलेक्ट करेंद से हाउ